नमस्कास अभी बाईयों को स्वागत है आपका अपके अपने चैनल वेट ब्लॉक्स में तो काफी बाईयों की डिमांड आ रहे थी की वर्ल्ड ग्रेंड चेंपियन 2021 शकीरा के सायर मतलब बाप की डिटेल में डिसकुशन की जाए और डिटेल के साथ-साथ हम इसके सीमन के अवैलेबिल्टी के बारे में बेपताएंगे तो स्टार्ट करते हैं शकीरा के सायर की फुल डिटेल के बारे में स्टार्ट करते हैं production trade से जिसमें milk, fat और protein आ जाता है, milk जो की minus में हैं तो ये bulg milk में improvement नहीं करेगा, fat और protein में ये bulg कुछ percentage improvement देगा, then आगे है health parameters जिसमें SCS, PL, NDPR जो की main parameters है, इस bulg का somatic cell score 3.33 है जो की बहुत ही ज़्यादा है, तो ये mastitis resistant bulg नहीं है, इस bulg की DPR and PL value भी negative में है, जो की minus point है bulg के लिए, next है linear traits, तो इस bulg के बच्चों की length काफी अच्छी रहेगी, strength, dairy form, ribs, body depth, lump angle and thural width, ये सभी बहुत ही अच्छे हैं, जो farmer ज़्यादा height वाले animal पसंद करते हैं, उनके लिए ये bulg सही है, then बात की जाए, इसके leg score की, तो leg score भी काफी अच्छे हैं इस bulg के, then बात की जाए, other के traits की, तो other के सभी parameter बहुत ही अच्छे हैं, then right side में bulg की pedigree detail है, then ये bulg की dam photo है, अगर overall bulg की performance के बारे में बात की जाए, तो production and health parameters के लिए ये bulg काफी useful नहीं है, तो आप इस bulg का सिर्फ linear trade सुदारने के लिए यूज कर सकते हो, production and health के parameter नेक्टे में होने के कारण, इस bulg की TPI only 2172 है, then बात करते हैं इसके C1 की, तो अगर आप world champion 2021 शकीरा bloodline को यूज करना चाते हो, तो आप EBS company के bulg showtime को यूज कर सकते हो, बट अगर India की dairy bit को देखा जाए, तो ये bulg Indian farmer के लिए सही नहीं है, according to me, आप इस bulg को यूज ना करें, तो ये थी आज की वीडियो, वीडियो informative लगी हो तो लाइक और शेयर करना ना बुलें, नेक्स वीडियो की notification के लिए चैनल को subscribe जूँर करें, तो आज के लिए इतना ही मिलते हैं नेक्स वीडियो में, थैंक यू,